आवाई जी स्कूल जटे आपरा पूर मुख्य मंत्रिश इमान अशोग गैलो जी अठे पड़ाई करी थी ओईज वो घर है जटे वे रेवता था अशोग जी रपिदा जी था वाणव आपरी यारी दोस्ती थी बहुत अच्छी जान पैचान थी पूरा कड़ाव लगाते थे और सब बच्चे सामिल हो जाते थे और फिर गोट भी करते थे तो वो उनका हमेशा यही देही रहता था कि पहले दूसरे मौलों का काम करो फिर अपने घर का काम करो ऐस सब मना कर दियो जने पचे असो गेलो थी सब्सक्राइब कर दिया था तो कोई भी उस चीज को टेस्ट नहीं कर सकता था असोग दी चला था जिबहों कोई साइकल वाड़ा ना पटब दिया अच्छा खमागणी रामरा मैं हूँ आप रिभीशमा आप रदोस दीपग आप देख रहे हूँ चलको मीडिया चैनल और आज मैं मौजूद हूँ जोतपूर शेहर में और जोतपूर की महमंदिरी पहली पॉल रोट खड़ो हूँ मैं आप देख सेको मारल आ रहे है आपने में जटे अशोग गेलो जीरो बच्पन गुजुरियों है और अबार में वाने घरे भी जाऊ ला और कुछ मोहला रा लोग है जो वाने बारे में अगर बात करे ला तो वास भी बात करवारी पूरी-पूरी कोशिश करू ला जो आपरा पूर मुख्यमंतिर यह राजस्तान रह मैं वाने उन गली में ही हूँ और आपने दिखा सकूँ ओईज वो घर है जटे वे रेवता था और अठे ही वे पूरा मस्ती मजाक और पूरो बच्पन बितायो है अब अशोग जी तो आपने पतो ही है कि वाने दूसरो निवास्तान है लेकिन पूरानो जो घर है वानो में बैठो हूँ एक वयोवर्द एक बाउजी है यहां बात कर रहा ला आप रुशुबना रतनलाल कागोत बाउजी आपनी उमर कही हो ला 91 क्रोस कर चुका हूँ मैं 92 में प्रविस कर चुका हूँ मैं तो आपर पड़ोसी है शोग जी सहाब है तो कितना साल होईगी आपने इन मकान में मने इन मकान में मने वैसे तो यह मकान 200 साल पुराना है एक रणू साल तो मेरे को हो गए मकान मेरे रहत हूँ मेरे पिता जी रहते थे और दादा जी रहते थे उसके पहले अब कि तेरे फैमिली वो मेरे को पता नहीं कौन सी पीड़ी है आप री जो ठरह रह रह अच्छी जान पैचान थी और एक सरी के संबन थे वो भी अमारे आते थे हम भी उनके जाते थे मिलन सार आदमी थे अशोग जी कुछ बच्चपन बता से को आप जो अगर आपने महला में कभी कुछ बच्चा होया करें जो आप देखता था अशोग जी ने खेलते थे साथ में रहते थे इनके दो बड़े भाई हैं बड़ा सबसे बड़ा भाई यह नंबर का कॉंट्रेक्टर था और दूसरे नंबर का भाई यह पाउट आप च्वराय पर बीज की दुकान ने और इनके पिता जी तो वर्ड के मिस मेरिजिम थे एक नंबर के उनके ब तो बहुत जी हरकत करें कभी किरिट खेलता था तो कभी के निए खेड़की तो अजिए कि किया यह अविए को 섹्ण होलिए उस Fra करणाफ लगाते थे और सब बच्चे सामिल उजाते थे और लिए और पीर करते लिए न कोई Jan तो पाल रहाते थे और उसमें गुम्यजें कभी कोई किस्थो जवन परिवार आपरे बीच में कभी कुछ हुयो हो मतवेद हुए। और साथ मिंगेरते थे आता है तो उसके पहले मेरे घर आता है मैं बार ही खड़ा रहता हूं तो पांच मिनट मेरे पास रुक के और फिर अपने पिता जी के और माता जी के माला चड़ा हर्पंड करने चाता है घर पे और फिर वापिस चला जाता है आशोक जी हमें ले क्यों नहीं जादूगरी में गया वे राजट में क्यों है आशोक गुद्र जादूगर है वो खुद जानता था बस्का आदा सरीर चौकट में लगा करए उसमें कररंट पैदा हुने लग जया था कोई भी आद नहीं लगा सकता था उसे उनके पिता जी ने उसके सिरीर में करेंट पैदा कर दिया था तो कोई भी उस चीज को टेस्ट नहीं कर सकता था इत्ता वो जादूगर एक नमबर के जादूगर थे और जिस समय काड़ी ड्रेस पैन के और खड़े होते थे बिलकुल प आजकल आपके देगा कई मोला में पानी रिसामस्या रह वें कदी पानी भड़ जा वह रही है या कभी कुछ और समस्या कुछ मैंने मेरी जिंदगी में मैंने भी आप 91 एर्स कर ली हैं मैंने कभी इस मौले में किसी प्रकार की समश्या नहीं देखी इनके पिता जी जो अपने घर का काम करवा और यही हाल असुक का है कि वो पहले सब दूसरा काम करवा था और फिर अपना घर देखता है और कितनी जानकरिया अपना शोजीर बारे में कि खावन पिवाना कुछ शौक थो या कोई दुकान थी वटेवे अधिक तर जावता है दुकान है और यहां कोई चाई भी पिनी जानी पड़ती थी तो ठेट गंटागर के पहले कोई चाई की दुकान नहीं मिलती थी यहां से तांगे में बैट के जाते थे वहां चाई पिना जाते थे बाकी कहीं हमारे घर में चाई कभी बनती नहीं थी होली दिवाली या कभी कोई जुखाम वकर हो जाता चटाग बर चाई लाते थे तो वो साल बर पड़ी रहती थी चाई की ती चलन भी नहीं थी उसमें दूद और चाच और मक्षन ये सब मिलते थे हर घर में बिलोना होता था चाच सरब फ्रीमिया देते थे का आज उसके बिल कितनों प्यार है सब। दादा जी पूरा मारवाडी में बोलता है, अबेपर कहीं हैं, कि ना मारवाडी रही, ना अंगर जी रही, ना इंदी रही, सब मिक्स होगी, इन वास्ते हैं, और जिन्टेम रहा हो, इंदरा कांग्रेस दो फाट होया है, तो आड़ा हो, बिल्कुल ट्राब, नुदा सहल रह जैने वो पूछी ओमने, कि कहुछ है, कहीं करणा कांग्रेस, इन दरा कांग्रेस में जाओं या दूसरी सद्रापylक्रेस में जाओं, क्योंके बड़ा बड़ा जिता funding मदेर ना या जो दूसरा कांग्रेस, इन दरा, एह सब मना कर दीं, जैने पज़ी असो गेलों ती, ओ विचार करियो कि मैं खड़ों गूला और इना खड़ों करियो और ओजीत ने कियो तो आप ही वाने एक रास्तों दिखाया था कि इन में जा तो थाड़ा सफल हो गया विचार है अपने अपने मैं ही मारा विचार रख दिया कि वह तुम सोच ला है मारे हिसाब हूँ तो मैं आप सोच हूँ का बार इंदर कांग्रेस ही सोब ताकत वर है और द्रड है मजबूत है तो मारोग हिसाब तो है कि तुम अगर इंदर कांग्रेस में जा वेला तो थारो बश्य सुदर जा ला वैसे कॉलेज मेंनने भी हूफ कोई चुनाव नहीं जीति हो और सिर्फ पहली चुनाव में खडोयो ओँ और एंपिर में जीटनें गे कई करण है कि कॉलेज में चुनाव नहीं जीतिया और एंपीर चुनाव जीतिया है तो अब आप तक्दीर भता है कुछ पांग्रे medicine च्छलन भी बहुत जाद गा स्द्पद्दया कर दियुकॉ तो इन मासे उन्ह नाम भी ओ से इनवात्self ना जरत देखाति चुनाओ करके नुथा खर्चर्ण पाड़ती आपने कैसो लगे जब आपर मोहला रो एक लेड़ो को जो अशोग नाम हो आज राजस्तान रो मुख्य मंत्री बनियों उन्हें बाद आप देख सको कि कॉंग्रेस जो पार्टी है उन पार्टी रहा काफी नाम चीन नेता में नाम गुनियों जाया करें तो आपने कैसो महसूस हो जब आपने आपाज सुनवा में देखने मिले आपाज तो देखो क्यों नहीं जोड़ती नहीं है मारे मोला रो चोरो हो और चोरो ठेट मुख्य मंत्री बनियों और मोला रो इत्तो ध्यान रखतो मानो भी इत्तो ध्यान रखतो यूं हर एक आदमी र मारुख्याल है कि वह सब हो अच्छो सपोर्ट करियो बिल्कुल आप देख सको जोतपुर गंदर एम्स है जोतपुर में लॉइ पुलिया बढ़िया है एम्स है लॉइडिकल कॉलेज है यह सब कांग्रेसी देन है अब चाहिए मैं असोकर नाम में नहीं लूँ पर तो कांग् जोतपुर तरक्की करी है तो अब कोई नहीं करते है चाहिए वसंदर राजे भी रही पंदुवा भी जोतपुरे अगेस में रही अब बजनलाव शर्मा है और भी जोतपुरे अगेस में क्यों का टारो मुख्यमंत्री अशोग गयलो हो तो उन्हें सपोर्ट करनो सवाली प बहुत पिछड़ो रहे हो तो बीस साल पचास साल पुरानो जोतपुर रहे हो तो इतनों फरक पड़ियो अब आर जो जोतपुर एक और बहुत चड़चित नेता है गजनल सिंग शेखावा साहब है तो यान बार में आपको कई विचार है कि यह राजनिती के अंदर मेंने बंती नहीं तो कोई भी जो योजना बंती गजन सिंग उन्हें आटका देऊ तो अशो गणवे कोशित करतो मैंनती भी गणवे करतो प्रादान में नर्यमोदी में घणवी चिठियां लिखतो परन तू दो सरकार जाते आर आपस मेला बटे च्छतीसरा आख रहे हो त तो दो लाइन में आपके बता ओला अशोग जीरे बारे में मैं तो यह कहूंगा का अगर जोतपुर में अशोग एक दबे फिर आ जाएगे तो जोतपुर की जो प्रगर्ती होनी है या जो होना है वो असोग के द्वारे ही होनी है चाहिए इसके पहले भी कांग्रेस के करना हो पड़े सीरोई से भी हार हो खाना हो तो कही लग रहा वाणा और राजनीति करियर्स खत्म हो जाया लगबग अब यह तो राजनेती है इसमें ना तो दूस्मनी होती है ना दोस्ती होती है आज दोस्ती है कल दूस्मनी है तो आज दोस्ती है अब कांग्रेस के इत्य आदमी सब बीजेपी में सामिल हो गए, अब वो सब गंगा में आ गए, जड़ते ही वे कांग्रेस में आ जड़ते ही चोह रहा, और बीजेपी में जावता ही, सब साफ हो गया, तो इन वास से राजनेती कोई अब चाल नहीं रही, कोई समय था, कोई टाइम हो, जड़ना राजनेती बहुत गंदी हो गई है, अब राजनेती में कोई वो नहीं है, ठीक है, जिसके पास पैसा है, बन रहा है, और जो बनेगा वो पैसा तो ले गई, लेकिन इन बार जो आप देखो चुनावरा नतीजा है, उनमें कॉंग्रेस काफी सीटा हासिल करी राजस्तान के अंदर और बात कुरू जोतपुर की तो जोतपुर में लगबगत है, तो कि करन सिंग जी उचाड़ा दीच सेकेला, लेकिन आप देखो अशोग जी एक बार भी अठनी आया, एक बार भी को रेली में, कदी कोई कुछ करया नहीं, ऐसा कुछ सपोर्ट नहीं करया, वे पूर करन सिंग जी उचियाड़ा, उनका भी वो महाराजपतों के अंदर काफी समान था, तो अशोग ने सोचा के वहाँ थोड़ा और ज्यादा जोड़ लगाएं तो साहित हो सकता है, परन्तु वो काम नहीं आया, और इधर से यह आर गए, उधर से वो भी आर गए, तो फिलार क में काफी रूची रिख्या कर रहे ये भी, तो विस्तार से बताया आपा ने, तो फिलाल मैं महामन दी तीसरी पॉले अठेक पतंगरी दुकान रेठे हूं, और बाओ जी यह यहूं बात करा ला आपा, आप बता रहा था कि अशोग जी ने, आप आप जानो हो काफी समय से, और अठे ही आगे महला में वरिया है, तो कितनी जानकरी कुछ बता सो को आप? अठे हैं बाबु लचुन सिंग जी ने उटू आये ही जा, बाबु लचुन सिंग जी यहांने, कि अब ही पत्तर आया थान, जाऊनो है, जाना आप गया हुटे, वह मैनत करी, मैनत करने हुटे हैं आरे, कांग दे सोड़ार दिमाग में च्छाय गया, जाना बाद रहे माहन बाबु लचुन सिंग जी ने पत्या पाचा इलेक्षन हो या, एलेक्षन हो या तो टिकेट मिलनो तो बिर्म सिंग जी ने, बिले अचुक जी ने मिल गियो, जाना अच्या बोटों जीतिया, जीतने बाद रहे माहने, पत्या ने उडियान मंत्री बनाया पहली, बश्तर मं मुंत्री बाद रहे माहने, पत्या ने मुक्य मुंत्री पद मिलियो, उन बाद में खोव चाचा जोद्पूरा काम भी किया, करीब करीद जोद्पूर या गाड या जी है जिगयां का सोग जिरी किर्पा है, और M से आई भीए सोग जिरी किर्पा है, ITI आई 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 जिरी है, लायोडी है, तो काम असोग जी जोद्पूर परती कापी कियों, सबों मिलिया, मिलिया वड़ा आदमी है, सबर हाथ उट्टे बैटन वड़ा आदमी है, आपरी यारी दोस्ती असोग जी हूँ है, या वणा भाई से है, किनु है, उन्हेरे छोटा पाई आई आप पहले यार बाही रहता है, अपने अगर से जी रहता है, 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 अब अगर से जी कोई बड़ा बंडलो भी जो बना लिए उटगी है, अब आर मारी कान पिला लो मकान खादी पड़ी है, आप रहते कभी आउता है, कई कोई सो अपने याद है कोई बात चीज चलिए को मजा करता हो कुछ बात बता सकता हैं ये- 있다 हुई- बात-ठीम आ-दी आपने कहुंआ भूसंद।- जाड़ी आई हो एक जाड़ी आए तए को तो निक्रेयां सिप आउसामी जूँए मोड ली ओ असोग जी चला अटाज जिको कोई साइकल वाला ना पठक दिया तो पठक दिया जमकज़वा उटे ही मातमाने वागाडी रोकी मातमाने ना लागी आपाते हैं वेकट लुद्द अपर दोस्त दीपक चलको जोदपुर से और कैसी लगिया आपने खास रिपोर्ट कॉमेंट करके बताओ लाइक करो शेर करो और बना रहो हूं मारे साथ यूही अपनो प्यार और श्वाज यूही बना रहो धन्यवाद अब मारे साथ बनाब ायद यूही लगिया प्यार यूही बनाब शोस्तों राफ यूही भी हम करताओ